Guys welcome to psych Awareness I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज बात करने वाला हूँ मैं आपकी स्टेट बोर्ड की तरफ से आई हुई Counsellor Vacancy के बारे में। आ, है तो स्कूल काउंसलर जॉब, बट आप जो वर्क करोगे वो स्टेट बोर्ड के डिपार्टमेंट के अंदर करोगे, ना कि स्कूल काउंसलर की तरह आप स्कूल में बैठकर वर्क करोगे। तो वर्क प्रोफाइल क्या है आपकी, जो भी बोर्ड वाले बच्चे हैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले, उन्हें जो भी स्ट्रेस होता है, जो भी करियर प्रॉब्लम्स होती हैं, जो भी दिक्कत होती है, वो आप टेली काउंसलिंग के थ्रू उनको आप सॉल्व करेंगे। ये आपका इसमें वर्क प्रोफाइल रहने वाला है काउंसलर्स का। और स्टेट बोर्ड के अंदर है तो आपको स्टेट बोर्ड के डिपार्टमेंट में बैठ के ही रोटेशनल शिफ्ट में काम करना होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो बच्चे सिलेक्टेड होंगे, सिलेक्टेड कैंडिडेट को मॉर्निंग एट से नाइट एट पी एम के मिड फोर फोर आवर की सेवाएँ अपनी देनी होंगी। ठीक है, सुबह आठ बजे से रात के आठ बजे तक आपको क्या है सर्विस देनी होगी टेली काउंसलिंग के थ्रू। और वो रोटेशन के उसमें होंगी, अलग अलग टाइम पे अलग अलग लोग काम करेंगे। और नंबर ऑफ पोजीशन काफ़ी ज़्यादा है, बट मेंशन नहीं है, ऐसा नहीं कि एक या दो पोस्ट काउंसलर की, पूरे स्टेट में है काउंसलर की पोस्ट। तो बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशंस की क्या है। और जो रिजर्व काउंसलर लगातार ऐसा सेवा दे रहे, देने से अगर जो मना करेगा, उनकी सैलरी जो भी होगा ये कैंसिल कर देंगे, वो एक बार पढ़ लेना एक बार। और पे बहुत कम मिलेगी जितना मुझे लगता है। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, काउंसलिंग हेतु मंडल में स्वीकृत दर अनुसार, ठीक है, आ, तो जो, आ, जो मंडल मतलब जो उनका स्टेट बोर्ड ने जो सेलेक्ट की होगी आपकी सैलरी, वो आपको टू हंड्रेड रुपये पर आवर, तो काफ़ी सही सैलरी बन जाएगी वैसे अगर आपको दो सौ रुपये प्रति घंटा की दर से आपको सैलरी मिलेगी। तो अगर आप चार घंटे काम कर रहे हैं तो आपको कितना हो गया, एट हंड्रेड रुपीज़ आपका पर डे का हो गया। ठीक है, तो महीने का अगर आप आ, महीने का पूरा करते भी तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड के करीब आपकी सैलरी हो जाती है जितना मुझे लगता है। तो टू हंड्रेड रुपये पर आवर आपको मानदेय दिया जाएगा, जो प्रतिमाह कार्य में उपस्थित के आधार पर गणना कर सीधे आपके बैंक अकाउंट में जमा कर दिया जाएगा। आप महीने में कितनी बार शिफ्ट कर रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी। मतलब पर घंटे अगर आप एक, एक महीने में अगर आप आ रहे हैं पच्चीस दिन और आप हर दिन चार घंटे काम कर रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। ठीक है, सिलेक्टेड काउंसलर को दिनांक मंडल के हेल्पलाइन सेवा ज्वाइन करना अनिवार्य है। आपको हेल्प, जब आपका सिलेक्शन होगा आपको जल्दी ही ज्वाइन करना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको हटाकर आपको जो वेटिंग लिस्ट है उसको नंबर दे दिया जाएगा सिलेक्शन के लिए। अब बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन क्या है, जो कहाँ से वैकेंसी वाले बताया था मैं आपको। वैकेंसी आपके मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल शिवाजी नगर भोपाल से है। ठीक है, काफ़ी कम वैकेंसी निकलती है माध्यमिक शिक्षा मंडल से। ठीक है, तो या, यानी कि Madhya Pradesh board of secondary education मैं आपको दिखा देता हूँ। यह है Madhya Pradesh board of secondary education. यहाँ आप जाओगे, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, भोपाल से आया है, मध्य प्रदेश भोपाल से सेकेंडरी बोर्ड ऑफ एजुकेशन की तरफ से। जो आपकी सेवाएँ हैं वो आपकी क्या भोपाल में एक जनवरी से इकतीस दिसंबर 2023 तक आपकी सर्विस लेगी, यानी शुरू में वन ईयर का रहेगा, उसके बाद बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा ऐसा कोई लिखा हुआ नहीं है। तो क्वालिफिकेशन क्या है, आपने मनोविज्ञान, आपने psychology में पीजी किया हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपके पास काउंसलिंग का टू वर्ष का एक्सपीरियंस होना मैंडेटरी है। अगर वन ईयर का भी होगा तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होती। और आपकी जो एज है वो एक जनवरी 2023 तक 50 वर्ष से अधिक ना हो, ठीक है। यानी कि आपकी जो एज है 21 से 50 ईयर के बीच में आपकी एज होनी चाहिए और आपने मिनिमम टू ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास हो काउंसलिंग का, एकेडमिक काउंसलिंग का स्कूल्स में, और आपने मास्टर्स करा हो psychology में, तो आप इसमें क्या है अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या है, आवेदन पत्र के निर्धारित प्रारूप, चयन प्रक्रिया तथा कार्य के अनुसार वेबसाइट पर आवेदित है। आपको फॉर्म जो है वो अपने हाथ से ही सबमिट करना है, तो मुझे नहीं लगता कि बाहर वाले बच्चे इसमें अप्लाई कर पाएंगे, बट एक बार आप इनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, department of secondary education Madhya Pradesh. वैसे आपको जाना भी नहीं चाहिए कि इतनी कम सैलरी में, बीस बाईस हज़ार सैलरी में आप कहाँ एमपी में जाकर सर्वाइव करोगे, तो आप कुछ बचेगा नहीं आपको। तो मध्य प्रदेश में विज्ञान केंद्र क्षेत्र में आपको जाके इक्कीस नवंबर तक आपको अपने फॉर्म जो है वो विज्ञान मध्य प्रदेश कहाँ जमा करना है, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल स्थित विज्ञान केंद्र में 21 नवंबर तक अपना फॉर्म जो है आप सबमिट कर देंगे। उसके बाद अगर आपका फॉर्म शॉर्ट लिस्टेड होगा तो आपको ईमेल के थ्रू बता दिया जाएगा। और आपका सिलेक्शन ये आपका ये आपका फॉर्म है और क्या चीज़ सिलेक्शन प्रोसेस की क्या चीज़ें हैं इसमें लिखी होंगी, मैं देख लेते हैं एक बार हम इसमें। ये काउंसलर्स के चयन हेतु एवोल्यूशन के मेजरमेंट, अगर आपने psychology में मास्टर्स करा है तो आपको 70% मार्क्स दिए जाएंगे, 100 में से 70 नंबर दिए जाएंगे। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करा है गाइडेंस एंड काउंसलिंग में तो उसके आपको 10 मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आपने पीजी डिप्लोमा करा है कोई कंप्यूटर्स में तो आपको उसके 10 मार्क्स दिए जाएंगे। टोटल कितने हो गए 90 मार्क्स, और 10 मार्क्स का सिंपल आपका इंटरव्यू होगा। तो भाई समझ लो कि जिनके नाइन्टी मार्क्स तो यहीं आ गए और 5 मार्क्स वो नाइन्टी फाइव में, तो वो वैसे सेलेक्ट हो जाएंगे। तो बाहर वाले बच्चे आ, मुझे नहीं लगता कि आपको जाना चाहिए। तो जो लोकल कैंडिडेट है एमपी के, जो एमपी स्टेट के, वो अप्लाई कर सकते हैं, उन्हें जाना चाहिए, बाहर वालों को नहीं जाना चाहिए देखते हुए, ठीक है। तो नाइन्टी मार्क्स का ये हो गया और सिंपल टेन मार्क्स का आपका इंटरव्यू होगा, बस हो गया। और हंड्रेड मार्क्स में से आपकी मेरिट बनेगी और नंबर ऑफ पोस्ट दस बारह से ज़्यादा ही होंगी हेल्पलाइन के अंदर, ठीक है। हर स्टेट में, हर स्टेट के डिस्ट्रिक्ट में ये हेल्पलाइन होगा, वहाँ पर बिठाएंगे। तो एमपी में जितने डिस्ट्रिक्ट होंगे आई थिंक उतनी ही वैकेंसी इसमें होगी। और क्या लिखा है, जो बच्चे सेलेक्ट होंगे उनकी सूची जो है 25 दिसंबर को उन्हें आमंत्रित किया जाएगा ईमेल के थ्रू। पंद्रह दिसंबर सॉरी फिफ्टीन दिसंबर को आपका इंटरव्यू होगा इसमें। और अगर आप सेलेक्ट होते हो तो आपको सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पर मंडल द्वारा निर्धारित प्रारूप यानी शपथ पत्र, नोटरी नोट, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको हंड्रेड रुपये की नोटरी करानी है। साथ ही बैंक के साथ फॉर्म फिफ्टीन जी एवं पैन कार्ड सेल्फ अटेस्ट की आपको कॉपी जमा करनी है। किसी भी स्थिति में ये आपका काम का नहीं है, बस इतना आपका पीडीएफ टोटल ये, और बहुत प्योर हिंदी में पीडीएफ है। एक बार आप खुद से पढ़ लेना, अगर मैंने कोई गलती की है तो पढ़ते समय तो एक बार आप खुद से भी इसको रीड कर लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये है ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक, यहाँ जाओगे तो ये ही पहला पीडीएफ आपका चार नवंबर को आ गया था, इक्कीस नवंबर लास्ट डेट है। अब बाहर वाले अप्लाई मत करना क्योंकि इतनी अच्छी सैलरी आपको नहीं पे की जाएगी। तो जो स्टेट के कैंडिडेट है एमपी के, वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो बाहर वाले हैं उनके लिए और वैकेंसीज कंटिन्यू आ रही है। चैनल पर अपडेटेड रहो, मैं आपके लिए कंटिन्यू वीडियो लेकर आ रहा हूँ। बाकी वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना। कोई कोई क्वेरी होगी, इंटरव्यू की प्रिपरेशन कैसे करनी है, कुछ भी चीज़ होगी तो मुझसे बेझिझक आप पूछ लेना। वीडियो डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ मुझसे पूछ लेना, मैं बता दूंगा आपको। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बता देना। जल्द मिलता है अगली वीडियो, तब तक थैंक यू।